Friends, welcome to BioLogy Point. आज का हमारा टॉपिक है अवसादन गुणांक। इसे हम इंग्लिश में कोफिशिएंट भी बोलते हैं। अब हमारा फर्स्ट पॉइंट है यहाँ पर राइबोसोम। राइबोसोम के अध्ययन के लिए एक विशेष यंत्र का प्रयोग किया जाता है जिसे हम बोलते हैं अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज। जैसे ये एक आ, हम लोग बोल सकते हैं एक गोल यंत्र होता है जिसके अंदर जैसे हमारा कुकर होता है तो कुकर से थोड़ा सा और अलग टाइप का ये थोड़ा सा अंदर की साइड में झुका हुआ यंत्र होता है। इसमें बहुत सारी ट्यूब्स लगी हुई होती है और उसमें जो है वो राइबोसोम के घोल को डाल दिया जाता है। देखिए हम सेकंड पॉइंट में आपको समझाएंगे कि राइबोसोम के घोल को, राइबोसोम जो होता है उसका घोल बना लिया जाता है पहले एक, और विशेष प्रकार की नालियों में डालकर तेजी से घुमाया जाता है। उसमें विशेष प्रकार की ऐसी, जैसे कि वो पतरे होते थे, पत्थरों में जो नालियाँ होती थी जिनसे पानी बहकर नीचे चला जाता था, अलग-अलग तरह से पानी नीचे चला जाता था, तो उस प्रकार से ये जो अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज यंत्र होता है इसमें विशेष प्रकार की नालियों में डाल देते हैं राइबोसोम के घोल को और उसे तेजी से घुमाया जाता है। ये इलेक्ट्रिसिटी से चलता है अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज यंत्र जो है, तो स्विच ऑन कर देते हैं और वो अपनी स्पीड से घूमता है। यह विभिन्न आकारों के, अब देखिए ये जो है हमने घोल डाल दिया है यंत्र में, अब ये हमने स्विच ऑन कर दिया उसका, अब वो जैसे जैसे घूमता है तो उसमें क्या होता है कि विभिन्न आकारों के राइबोसोम भिन्न भिन्न गति से नली के तल में बैठते हैं। इसी गति को हम क्या बोलते हैं, अवसादन गुणांक। अब देखिए हम सभी को पता है कि जो हल्के पार्टिकल्स होते हैं वो ऊपर आ जाते हैं और जो भारी पार्टिकल्स होते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं। जैसे कि हम दही, दही को मथते हैं, जब हम उसके छाछ बनाते हैं तो उसमें जो मक्खन होता है, जो लाइट वेट होता है, वो सारा ऊपर आ जाता है। जैसे हम उसको दही को मथते हैं और छाछ बनाने की प्रक्रिया जब करते हैं तो हल्के पार्टिकल्स जो होते हैं वो ऊपर आ जाते हैं, भारी पार्टिकल्स जो रहते हैं वो नीचे बैठ जाते हैं। तो उसी प्रकार से यहाँ पर भी उनके आकारों के आधार पर राइबोसोम जो है उनके भिन्न भिन्न आकार के अनुसार वो गति, मतलब अलग-अलग जो उसमें स्पीड से जब ये घूमेगा अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज, तो जो हैवी पार्टिकल्स है वो नीचे की तरफ तले में बैठने लगेंगे और जो लाइट वेट पार्टिकल्स है जिनका वजन कम होता है वो ऊपर की ओर आने लगेंगे। इसी गति, ये जिस स्पीड से घूमते हैं इस गति को हम क्या बोलते हैं, अवसादन गुणांक। इसे हम अवसादन गुणांक कहते हैं। अब फोर्थ पॉइंट है हमारा यहाँ पर कि इस गति को मापने की इकाई, इस गति को जो मापने की यूनिट होती है उसे हम एस, कैपिटल एस, इसे हम शो करते हैं स्वेडबर्ग यूनिट से, इससे हम यहाँ पर शो करते हैं। इस गति को मापने की इकाई क्या होती है, एस स्वेडबर्ग यूनिट होती है। Thank you very much friends.